डार्क सर्किल्स और जुर्रियों के साथ कई स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करेगी स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी एक अच्छा एंटी ऑक्सीडिन्ट है, यह आँखों के नीचे के काले घेरे, डार्क सकल, फाइन लाइन्स, जुर्रियों से बचाती है यह तवचा के उत्तकों, टिशूच को मजबूट बनाकर इसे जवाँ और खूदसूरत बनाती है इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो तवचा के लिए फाइदे मंद है यह तवचा से डेट स्किन निकाल कर इसे साफ और मुलायम रख है स्किन केय एक्सपर्ट शहनाज हुसेन बता रही है इसके फेस पैक और इसका जूस को चेहरे पर लगाने के फाइदे यह हैं फाइदे इसके फेस पैक को नियमित रूप से इस्तेमाल करने से आँखों के नीचे आये काले घेरों की समस्या दूर होती है यह तवचा से एक्स्ट्रा ओइल को निकाल कर कील मुहासों से भी सुरक्षित रखती है तैनिंग हटा कर तवचा का रंग हलका करती है और इसे चमकतार बनाती है इसमें इलेजिक एसिड होता है जिससे यह चेहरे को धूट से हुए नुकसान से बचा कर तवचा को मुलायम और कोमल बनाती है अपनाएं ये तरीके कुछ देर स्ट्रॉबेरी को धीनी आंच पर उबाल कर जैम की तरह बना सकती है इस गूदे को बोतल में भरकर फ्रिज में रख दे और अपने फेस पैक मिलाकर इस्तेमाल करें आप इसे रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं इसे 20 मिन्ट शेहरे पर लगा कर धूलें तीन चम्मच ओत्सिया गेहूं के चोकर में तीन स्ट्रॉबेरी का गुदा, एक चम्मच दही, शहेद मिलाएं चेहरे पर 20 मिन्ट लगा कर रखें और धूएं इससे चेहरे की रोनक बती है तीन बड़े चम्मच पिसे बादाम, पांच स्ट्रॉबेरी का गुदा और एक चम्मच जैतून का तेल मिलाएं इसे फेशियल स्क्रब की तरह इस्तेमाल करें चेहरे पर लगा कर हलके हाथ से अंगुलियों को गोल घुमाते हुए रगड़ें सादे पानी से धो दें इससे डेट स्किन और टैनिंग निकल जाएगी स्ट्रॉबेरी से घरेलू पैक बना सकती है इससे सीधे गुदे की तरह फ्रूट पैक बनाकर चेहरे पर लगाएं 20 मिनट के लिए छोड़ दें और सादे पानी से धो लें इसे अन्य फलों के साथ मिलाकर या दही के साथ मिलाकर भी चेहरे पर लगाया जा सकता है स्ट्रॉबेरी का रस डाक स्पॉट्स पर लगा सकती है कॉटन की मदद से इसे तवचा पर लगाएं और आधे घंटे के लिए छोड़ देना चाहिए बाद में पानी से धो लीजिए स्ट्रॉबेरी में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है जो तवचा के लिए फायदे मंद है ये तवचा से डेट स्किन निकाल कर इसे साफ करती है और मुलायम बनाती है